तो यहां पे दुस्तों Unio App में एक नया फीचर है जहां पे आप लोग Mutual Fund जो भी आपका है उसके अंगैस्ट में आप लोग यहां पे लोन भी ले सकते हैं जब आप लोग यहां पे Investment वाले आप्सन में आएंगे इसके बाद यहां पे आप देखेंगे तो यहां पे लिखा हुआ है Get Loan Against Mutual Fund तो हम अगर इस पे क्लिक करेंगे तो अब इसमें फीचर हो चुका है जैसे आप लोग अपने FD, I mean दोस्तों Fixed Deposit के अगैस्ट में लोन ले पाते थे वैसे अब यहां पे फीचर ही आ गया कि आपका जो भी Mutual Fund में पैसा है उसके अगैस्ट में भी दोस्तों आप लोग लोन ले पाएंगे यहां पे कुछ Isability है जो कि आप देख सकते हैं यहां पे दोस्तों इसकी जो Isability है उसको आप यहां पे पढ़ सकते हैं सारा कुछ यहां पे लिखा हुआ है और आप इस तरीके से यहां पे जो भी इसका चार्ज है और जो भी चीज़े हैं वो आप यहां पे पढ़पाएंग दूसरा यहां पर features मिलता है और तीसरा दुस्तों यहां पर calculator मिलता है जैसे कि हम लोग feature पर क्लिक करेंगे तो यहां पर लिखा हुआ है no need to sell mutual fund ठीक कि यहां पर mutual fund को बेचने के कोई जोद नहीं है कई बार होता है कि हमको पैसे की जुर्ट होती है और हम अपने mutual fund को मतलब sell कर देते हैं या फिर डॉल करेते हैं पैसे को तो ऐसी condition को देखते हुए यहां पर इन्होंने बोला है कि आपने mutual fund को मतलब sell मत करी उसको hold रखिए और हम उसके अगेस्ट में आपको loan दे देंगे ठीक है और यहां पर आपको कई सारे feature मिलेंगे जो कि loan से काफी अच्छी होता है बहुत साई चीज़े हैं जो कि आप यहां पर देख पाएंगे और यहां पर दूस्तो में यह है कि आपका जो minimum loan amount यहां पर हो सकता है वो 25,000 तक का होना च सकते हैं यहां पर 25 जा से starting है ठीक है तुम्हें मोटा मोटा सभी को यह बता दूं जिससे कि यहां पर आप ग्जांपल भी दिया हुआ है कि maximum loan amount यहां पर कितना है maximum loan amount है यहां पर 10 लाग ठीक है यहां पर दोस्तों में यह है आप यह देख सकते हैं आप 25,000 से starting है आप लोग 25 जा से ले सकते हैं तो यहाँ पे दोस्तो जो maximum की limit रखे गई लोन की वो आपकी देख सकते हैं अगर equity mutual fund है तो वहाँ पे 10 लाग है और अगर आपका यहाँ पे debt mutual fund है तो यहाँ पे आपको दे रहे हैं यह 50 लाग का लोन ठीक है तो यह काफी अच्छा है दोस्तो कभी आगर आपको जोट पढ़ती है और वो sell करने की नौबत आती है तो आप इस तरीके को अपना सकते हैं यहाँ पे आपको calculator भी दिया हुआ है आप calculator से आप कर भी सकते हैं suppose आपके पास अभी 2 लाग रुपए है आपके mutual fund में तो अगर हम यहाँ पे 2 लाग लिखेंगे तो अगर हमने यहाँ पे 2 लाग लिखा तो यहाँ पे मुझे कितना देगा यह loan आपको 1 लाग मिलेगा तो मोटा मोटा दो समझ लीजे कि अगर आपके पास 50 जार है तो वहाँ पे आपको loan जो मिल सकता है वो 25 जार ही मिल पाएगा इसके बाद हम debt में अगर चेक करेंगे यहाँ पे debt में चलेंगे और आपको debt पे क्लिक करना है इसके बाद यहाँ पे माल लेते हैं कि 2 लाग इसमें भी डालते हैं और चेक करते हैं कि 2 लाग कम को कितना मिलेगा तो अगर आपका debt के mutual fund में आपने investment कर रखा है और वहाँ पर उसकी value जो इस समय है वो 2 लाग के आसपास है तो यहाँ पर आपको उसका loan जूमें सकता है वो 1.5 लाग के आसपास मिल जाएगा तो यह दोस्तो काफी अच्छी चीज है और अगर आपको जूरत पड़ती है तो आप इसको ले सकते हैं और इसका दोस्तो सबसे अच्छी बात है कहीं visit ने करना है सारा कुछ दोस्तो इसका online ही हो जाएगा जैसे कि दोस्तो आप यहाँ पर देख पाएंगे documents में कि 100% digital and no documentation is required मदब 100% दोस्तो यह मदब जो भी है वो online ही हो जाएगा ठीक है आप घर बैठे इस loan को ले सकते हैं तो आगर दोस्तो आपको यहाँ पर loan लेना है तो आप यहीं से apply कर सकते हैं I am interested पर click करके आपका दोस्तो जो को यहाँ पर loan लेना है simple दोस्तो कहने के बतलब यहीं है कि आपका जो भी amount होगा उसका 50% आपको मिल जाएगा अगर debt का है तो वहाँ पर थोड़ा सा ज्यादा मिल जाएगा और दोस्तो यह काफी अच्छा feature है अगर आपको पैसे जोद पड़ती है और आपके mutual fund में पैसे है तो वहाँ पर उसको बेचने के बजाए आप अगर इसके अंगाश्ट में loan लेते हैं तो यह काफी अच्छा तरीका हो सकता है तो I hope दोस्तो यह process आप से भी को समझ में आया होगा फिर भी अगर आप इसको process करते हैं और वहाँ पर कोई भी कहीं पर भी दिक्कत आते है किसी भी step में आप इस्टक हो जाते हैं तो आप दुस्तो comment box में लिख सकते हैं और मैं आपके comment का उत्तर जोड़ दूँगा थैंक्स फॉर्ट दूस्तो बाए बाए